हेलो दोस्तों, RAS सफलता सीरीज के पेपर फोर में आपका स्वागत है। RAS सफलता सीरीज के तीन पेपर की वीडियो सॉल्यूशन हमने प्रोवाइड करवा दी है। साथ ही दस हाई क्वालिटी टेस्ट में से छः टेस्ट लाइव हो चुके हैं। अगर आप अपनी तैयारी को मूल्यांकित करना चाहते हैं तो अभी Play Store पर जाए, Mulan Academy एप्लीकेशन को Install करें और RAS सफलता सीरीज में एनरोल करें। चलिए शुरू करते हैं पेपर फोर की वीडियो सॉल्यूशन। पहला प्रश्न, आबू के परमार वंश से संबंधित सत्य कथन कौन सा है? यानी इनमें से एक सत्य कथन है, बाकी असत्य है, तो हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा कथन है सत्य है। सोम सिंह के शासनकाल में तेजपाल ने दिलवाड़ा में लुणवसाई नामक नेमिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया। उत्पल राज आबू के परमार वंश का संस्थापक था। उत्पल राज के शासनकाल में आदिनाथ मंदिर का निर्माण हुआ। या ये सारे कथन ही सत्य है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी ऑप्शन ए सोम सोम सिंह के शासनकाल में तेजपाल ने दिलवाड़ा में लोणवसाई नामक नेमिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। तो नेमिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया किसने? तो ये करवाया था तेजपाल ने। और कहाँ पे? दिलवाड़ा में। अब देखो, उत्पल राज आबू के परमार वंश का संस्थापक नहीं है, धूमराज है वो आबू के परमार वंश का संस्थापक माना जाता है, लेकिन उत्पल राज से आबू के जो परमार वंश की वंशावली है वो शुरू होती है। वंशावली उत्पल राज से शुरू होगी, लेकिन संस्थापक किसे माना जा रहा है? संस्थापक धूमराज को माना जा रहा है। धुंधक के समय गुजरात के भीमदेव ने आबू को जीतकर विमल शाह को नियुक्त किया था और उन्होंने एक हज़ार इकतीस में आदिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया। तो जो धुंधक था गुजरात का शासक, उस समय इसका आदिनाथ मंदिर का निर्माण हुआ था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इस प्रकार सत्य कथन कौन सा ऑप्शन है हमारा सत्य हो जाएगा। सोम सिंह के शासनकाल में जो तेजपाल था उसने दिलवाड़ा में लोणोसाई नामक मंदिर का निर्माण करवाया। लोणोसाई मंदिर में नेमिनाथ जी का मंदिर है, उसका निर्माण उन्होंने करवाया। और तेरह सौ ग्यारह में नाडोल का जो चौहान शासक है राव लुम्बा, उन्होंने परमारों की राजधानी चंद्रावती पर अधिकार कर लिया था। यानी चौहानों ने चंद्रावती पर कब अधिकार कर लिया? चौहानों ने परमारों को हराकर परमारों की कैपिटल चंद्रावती पर अधिकार तेरह सौ ग्यारह में किया था। और किसने किया, कौन से चौहान शासक ने किया? तो इनका नाम था राव लुम्बा। क्या नाम था? राव लुम्बा इनका नाम था। अगले प्रश्न पे चलते हैं। रुक्का, रुक्का क्या था? मुगल बादशाह द्वारा जारी शाही आदेश, एक लिखित प्रार्थना पत्र, एक राजा को दूसरे राजा को पत्र व्यवहार या अधिकारियों के मध्य पत्र व्यवहार। तो जो रुक्का है वो एक लिखित प्रार्थना पत्र था। लिखित मतलब एप्लीकेशन लेटर था, छोटा प्रार्थना पत्र कह सकते हैं, जिसे पुर्जा, चिट्ठी, पर्चा भी कह सकते हैं।
और हुंडी क्या होती है? हुंडी तो वो जो महाजन लिख के देता है, अगर कर्जा वगैरह लेना होता है तो हुंडी लिखी जाती है। यानी एक प्रकार से एक कागज़ का टुकड़ा जिसके आधार पे साहूकार होता है, महाजन होता है, वो कर्ज देता है, वो क्या कहलाती है? वो हुंडी कहलाती है। और रुक्का क्या हो गया? रुक्का एक प्रार्थना पत्र, छोटा प्रार्थना पत्र, छोटा एप्लीकेशन लेटर। अलवर किसान आंदोलन से संबंधित कथनों में से सत्य कथन है। आ, रियासत में जंगली सुअर के पालन के कारण खड़ी फ़सल बर्बाद कर देते थे। जो जंगली सुअर थे, अलवर साइड की जो रियासत थी, अलवर रियासत थी, उसके जो किसानों की फ़सल को बर्बाद कर देते थे और इससे परेशान होकर किसानों ने आंदोलन शुरू किया। ये हम बात कर रहे हैं अलवर किसान आंदोलन की। ये बात सत्य है क्या? दूसरा कथन है इसके विरोध में 1922 में आंदोलन हुआ, ये सत्य है क्या? तो इसका आंसर है, पहला कथन तो है वो सत्य और दूसरा कथन है असत्य। यानी जो विरोध है, जो जंगली सुअरों के खिलाफ जो खड़ी फ़सल को बर्बाद कर देते थे, ये 1921 में हुआ, ना कि 22 में हुआ था। तो पहला कथन सत्य हो जाता है, दूसरा कथन असत्य हो जाता है, तो हमारा आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब देखो इसके बारे में डिटेल से देखते हैं। तो जो अलवर का कृषक आंदोलन है, किसान आंदोलन है, 1921 से 1925 में चला था। और उन जो राजनीतिक जन जागृति का, क्योंकि पूरे राजस्थान में किसान आंदोलन हो रहे थे, अलवर में किसान आंदोलन हुआ। अब अलवर में जो किसान आंदोलन हुआ उसमें प्रमुख किसान नेता कौन कौन से थे? तो एक तो माधो सिंह हो गया, इसके अलावा अमर सिंह जी, गोविंद सिंह, गंगा सिंह, ये मुख्य आंदोलनकारी किसान नेता थे। अब अलवर के किसान आंदोलन को हम मुख्यतः दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो जो सुअर परेशान कर रहे थे वो वाला, और दूसरा एक नीमूचना किसान आंदोलन हुआ था जो खालसा क्षेत्र में भूमि थी उसमें लगान दर बढ़ा दिया गया था, इसलिए वहां के महाराजा ने ये आंदोलन शुरू किया था। तो पहले जो पहला आंदोलन इन दो आंदोलन में हुआ वो था सुअर पालन के विरोध में जो आंदोलन हुआ था 1921 में। तो बाद में क्या किया, जो महाराजा थे उन्होंने किसानों को उन सुअरों को जो फसलों को खराब करते थे उनको मारने की अनुमति प्रदान कर दी। तो किसानों का जो पर्पस था वो सोल्व हो गया, तो ये आंदोलन समाप्त हो गया। अब दूसरा पार्ट शुरू हुआ 1923 से 25 के मध्य, और अलवर के आंदोलन के महाराज उस समय थे जयसिंह, और उन्होंने इस आंदोलन का नेतृत्व किया था। अब हुआ क्या, लगान बढ़ा दिया, क्योंकि अलवर की जो भूमि थी अधिकतर भूमि खालसा क्षेत्र के अंतर्गत आती थी। खालसा क्या होता है कि जिस भूमि पर जिस प्रकार से यूटी होती है, यूनियन टेरिटरी, जैसे केंद्र शासित प्रदेश होता है ना, उस प्रकार से खालसा होती थी। तो उसमें अलवर की जो लैंड थी उसका तीन बटा चार हिस्सा खालसा ही था, और उस पर बढ़ा दिया लगान, तो महाराजा ने ही इसका विरोध कर दिया किसानों के लिए, और काफ़ी तीव्र असंतोष हुआ था, और एक, एक नीमूचना हत्याकांड भी इसी इसी समय घटित हुआ था। तो इस प्रकार अलवर के कृषक आंदोलन के जो पार्ट, एक तो सुअर पालन विरोधी आंदोलन जो 1921 में हुआ, और नीमूचना किसान आंदोलन जो 1923 से 25 तक चला, जिसका नेतृत्व जय जय सिंह के द्वारा किया गया।
राजस्थान में जनजागृति फैलाने वाले प्रमुख समाचार पत्र सज्जन कीर्ति सुधाकर, इसके संपादक कौन थे? तो सज्जन कीर्ति सुधाकर के संपादक थे मेवाड़ के महाराणा सज्जन सिंह। और इन्होंने ही जो समाचार पत्र है सज्जन कीर्ति सुधाकर, इसे प्रकाशित किया था। कब प्रकाशित किया? 1879 में, अठारह में। और ये पाक्षिक समाचार पत्र था, यानी हर पंद्रह दिन पे एक इसका पत्र आता था, संख्या आती थी। अब राजस्थान में जो महत्वपूर्ण समाचार पत्र है उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण बातें हैं उनको देख लेते हैं। एक तो महत्वपूर्ण समाचार पत्र में आता है राजपुताना हेराल्ड, और इसमें जो प्रश्न बनते हैं समाचार पत्र से संबंधित कि किसका संबंध किस समाचार पत्र से था और ये समाचार पत्र का प्रकाशन कौन से वर्ष में किया, ये दो मुख्यतः प्रश्न बनते हैं। तो राजपुताना हेराल्ड है, ये हनुमान सिंह जी ने शुरू किया था, और कब? अठारह में। अब राजस्थान टाइम्स, राजस्थान टाइम्स ये अजमेर से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र था, और इसका प्रकाशन किसने शुरू किया? लक्ष्मण दास ने। क्या नाम था? राजस्थान टाइम्स है, ये अजमेर से प्रकाशित होता था और लक्ष्मण दास ने इसका प्रकाशन शुरू किया था। एक राजस्थान समाचार नाम का समाचार पत्र था, इसको अठारह में मुंशी समर्थदान के द्वारा शुरू किया गया। राजस्थान समाचार मुंशी समर्थदान के द्वारा अठारह में शुरू किया गया। लक्ष्मण दास ने राजस्थान टाइम्स को, राजपुताना हेराल्ड हनुमान सिंह जी ने। वहीं 1921 में नवीन राजस्थान का प्रारंभ किया गया, नवीन राजस्थान 1921-22, और जो बिजोलिया और बेगू के किसान आंदोलन की जो चर्चाएं थी वो इस आंदोलन, इस समाचार पत्र में प्रकाशित की गई। राष्ट्रदूत नाम का एक आ, समाचार पत्र है जिसको सुमनेश जोशी ने प्रकाशित किया। राष्ट्रदूत सुमनेश जोशी, क्या नाम है? सुमनेश जोशी। और कोमल कोठारी, प्रेरणा और ज्ञानोदय नाम के जो समाचार पत्र है ये कोमल कोठारी ने शुरू किए थे। ठीक है, तो एक बार फिर से देखते हैं। सज्जन कीर्ति सुधाकर मेवाड़ के महाराणा सज्जन सिंह ने अठारह में, फिर राजपुताना हेराल्ड अठारह में हनुमान सिंह जी ने, फिर राजस्थान टाइम्स लक्ष्मण दास द्वारा जो अजमेर से प्रकाशित होता था, और राजस्थान समाचार है मुंशी समर्थदान के द्वारा, तरुण राजस्थान 1920-21 में शोभालाल और रामनारायण चौधरी के द्वारा, 1921-22 के अंदर राजस्थान सेवा संघ ने नवीन राजस्थान को आरंभ किया जिसमें बेगू और जो बिजोलिया किसान आंदोलन की जो खबरें थी उनको प्रकाशित किया। राष्ट्रदूत सुमनेश जोशी के द्वारा प्रकाशित किया गया और प्रेरणा और ज्ञानोदय ये कोमल कोठारी के द्वारा शुरू किए गए। अगले प्रश्न में चलते हैं। मत्स्य संघ, इसके अंतर्गत राजस्थान की कौन सी रियासतें शामिल हुई? तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली वाली जो रियासतें थी, इनको कंबाइंड करके जो संघ बनाया गया उसे मत्स्य संघ के नाम से जाना गया। राजस्थान के एकीकरण की शुरुआत भी इस मत्स्य संघ के एकीकरण से हुई। कब शुरू हुआ? तो राजस्थान के एकीकरण की शुरुआत कब से मानी जाती है? 18 मार्च 1948। और चीफशिप इसमें निमराना चीफशिप को भी इसमें शामिल किया गया था मत्स्य, मत्स्य संघ के अंदर। और इसका उद्घाटन किसने किया? तो उस समय केंद्रीय मंत्री थे एन वी गाडगिल साहब, इन्होंने इसका उद्घाटन किया। अब इसके अंदर जो महत्वपूर्ण पद प्रदान किए गए वो देख लेते हैं। मत्स्य संघ में जो महाराजा उदयभान सिंह है, जो धौलपुर के महाराजा थे, उनको राज प्रमुख बनाया गया। तो मत्स्य संघ का राज प्रमुख उदयभान सिंह को, और उदयभान सिंह उस समय धौलपुर के महाराजा थे। और जो करौली के महाराजा थे उनको उपराज प्रमुख बनाया गया। और इसका प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? शोभालाल कुमावत को। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री शोभालाल कुमावत को बनाया गया। और इनका संबंध कौन से प्रजामंडल से था? तो इनका संबंध अलवर प्रजामंडल से था। और ये मत्स्य संघ नाम किसने दिया? तो मत्स्य संघ नाम सुझाया था के एम मुंशी ने। किसने? के एम मुंशी ने मत्स्य संघ का नाम सुझाया था। इनमें से कौन सा सुमिलित नहीं है? श्रीनाथ जी का मंदिर राजसमंद, रामद्वारा भंडदेवरा बारा, आदिनाथ जैन मंदिर है रणकपुर पाली, या सास बहू मंदिर नागदा उदयपुर। तो देखो श्रीनाथ जी का मंदिर राजसमंद में है, बिल्कुल सत्य है। लेकिन रामद्वारा कहाँ पे? तो रामद्वारा तो शाहपुरा भीलवाड़ा में है, ना कि भंडदेवरा बारा में, तो ये गलत हो जाता है। और हमें क्या पूछा था, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इस प्रकार हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? यही हमारा उत्तर हो जाएगा। आदिनाथ जैन मंदिर ये रणकपुर पाली में बिल्कुल सत्य कथन है। इसके अलावा सास बहू का मंदिर है वो नागदा उदयपुर में, ये भी बिल्कुल सत्य कथन है। सास बहू मंदिर कहाँ पे? नागदा उदयपुर में अवस्थित है। रामद्वारा शाहपुरा भीलवाड़ा में है। कहाँ पे है? शाहपुरा भीलवाड़ा में। और श्रीनाथ जी का मंदिर है ही, पता है, राजसमंद में है ही। तो बात करते हैं श्रीनाथ जी का मंदिर की, तो नाथद्वारा राजसमंद में, राजसमंद जिले के श्रीनाथ द्वारा में स्थित है। ये पुष्टि मार्गीय वैष्णवों का तीर्थ स्थल है। जो पुष्टि मार्गीय वैष्णव है उनका ये मुख्य तीर्थ स्थल माना जाता है। और इसमें भगवान कृष्ण के जो बाल रूप है उसकी पूजा की जाती है। रामद्वारा शाहपुरा भीलवाड़ा या राम स्नेही संप्रदाय की मुख्य पीठ है। इसके संस्थापक कौन थे? राम स्नेही संप्रदाय की शाहपुरा पीठ के संस्थापक थे रामचरण जी महाराज। यहाँ पे विशाल रामद्वारा बना हुआ है, इसकी समाधि पर बारह दरी बनी हुई है। और जो रामचरण जी इनकी समाधि पे बारह दरी बनी हुई है, जिसके ऊपर कलात्मक बारह स्तंभ और बारह दरवाजे लगे हुए हैं। हम बात किसकी कर रहे हैं? स्वामी रामचरण जी की जो समाधि है उसकी, जिसको बारह दरी के नाम से जाना जाता है। भंडदेवरा बारह में तो शिव मंदिर है, जिसे हम क्या कहते हैं, हाड़ौती का खजुराहो कहते हैं। और ये दसवीं सदी में मलय वर्मा जो राजा था, मेदवंशी राजा था, उसने इसको बनवाया था। और रणकपुर के जैन मंदिर जो रणकपुर पाले में है, ये महाराणा कुंभा के शासनकाल में धरणक शाह नामक जैन व्यापारी द्वारा बनाया गया था। और इसका शिल्पी कौन था? तो रणकपुर जैन मंदिर का शिल्पी था देपाक। कौन था? देपाक था। और ये मंदिर प्रथम जैन तीर्थंकर आदिनाथ को समर्पित है। जो रणकपुर पाली वाले जैन मंदिर है ना, ये किसे समर्पित है? ये आदिनाथ को समर्पित है। और सास बहु मंदिर नागदा उदयपुर में है और युगल मंदिर के रूप में ये प्रसिद्ध है। पुष्कर मेला कब आयोजित होता है? तो पुष्कर का मेला तो कार्तिक महीने में पूर्णिमा को बढ़ता है। जिस महीने दीपावली आती है उसी महीने में ये पुष्कर मेला बढ़ता है, यानी अमावस्या को दीपावली आ जाती है और कार्तिक महीने की पूर्णिमा को पुष्कर मेला का आयोजन किया जाता है। पुष्कर मेला कहाँ पड़ता है? तो ये अजमेर में एक कस्बा है, टाउन है पुष्कर, वहाँ पे ये आयोजन होता है। ब्रह्मा जी का एकमात्र पूरे विश्व में एक ही मंदिर है, वो यहाँ पे पुष्कर में ही है। और इस मंदिर को औरंगजेब ने तुड़वा दिया था, लेकिन बाद में इस मंदिर को वापस सही करवाया गया। और राजस्थान की आदि संस्कृति की पारंपरिक वेशभूषा, भोपा भगत, भाट जातियाँ, वीर गाथाओं का गायन इस मेले में किया जाता है। ये पशु मेला भी है और पूरे विश्व में प्रसिद्ध है ये पशु मेला, अपनी विविधता के लिए, पारंपरिक वेशभूषा के लिए और अपनी विशालता के लिए। राजस्थान में रेशम के आभूषण बनाने वाले कारीगरों को क्या कहा जाता है? यानी राजस्थान में वे कारीगर जो रेशम के आभूषण बनाते हैं उनके क्या कहते हैं? पटवा कहते हैं, बिसाती कहते हैं, गंगम पटवा कहते हैं। तो इनको बिसाती भी कहते हैं, पटवा भी कहते हैं और गंगम पटवा भी कहते हैं। ये मुख्यतः क्या करते हैं? रेशम के आभूषण बनाते हैं। किस क्षेत्र में? तो राजस्थान का जो पूर्वी भाग है ना, उस साइड में ये पटवा, बिसाती, गंगम पटवा जो रेशम के आभूषण बनाते हैं, वहां निवास करते हैं। हेला ख्याल, हेला ख्याल के प्रेरक कौन थे? मतलब हेला ख्याल है, इसके प्रवर्तक कौन थे? लच्छीराम जी, सायर हेला, अली बख्शी या दामोदर हेला। तो हेला ख्याल के प्रवर्तक माना जाता है सायर हेला को। किसे? सायर हेला है, इनको हेला ख्याल का प्रवर्तक माना जाता है। और हेला ख्याल मुख्यतः राजस्थान का जो पूर्वी भाग है, जैसे लालसोट, दौसा हो गया, सवाईमाधोपुर हो गया, उन क्षेत्रों में प्रसिद्ध है। और इसके प्रेरक किसे माना जाता है? सायर हेला को। याद रखना है, सायर हेला हेला ख्याल के प्रेरक प्रेरक या प्रवर्तक माना जाता है। और बम, बम जो एक वाद्य यंत्र होता है, बड़ा जैसा नगाड़ा होता है, इसके प्रयोग के साथ एक ख्याल का शुरुआत होती है। और जो वाद्य यंत्र इसमें बजा, बजाया जाता है उसे हम कहते हैं नौबत। यानी नौबत नाम का वाद्य यंत्र बजाते हैं, साथ ही बम नाम का जो नगाड़ा होता है वो बजाते हैं। और इसकी मुख्य विशेषता होती है हेला देना, यानी लंबी आवाज, लंबी मतलब किसी चीज को लंबी आवाज निकाला जाता है तो उसे हम हेला ख्याल के नाम से जानते हैं। अली बख्शी ख्याल, ये अलवर तहसील, अलवर रियासत का जो मुंडावर तहसील है उसके राजा अली बख्श के समय से ये शुरुआत हुई वो पूरी राजस्थान में, ये भी पूरी राजस्थान में ही प्रसिद्ध है।
और जो लच्छीराम जी एक शब्द आया था हमारे, तो ये कुचामणी ख्याल के, कुचामणी ख्याल के प्रवर्तक है। तो कुचामणी ख्याल के प्रवर्तक कौन है? लच्छीराम जी प्रवर्तक है। जो ओपेरा होता है, जो विदेशों में ओपेरा जैसा गायन होता है ना, उस शैली में ये गाया जाता है। कौन सा? कुचामणी ख्याल। तत्वाद्य यंत्रों में नहीं है, यानी इन ऑप्शंस में से कौन सा वाद्य यंत्र है जो तत्वाद्य यंत्र नहीं है? रावण हत्ता, नड़, सारंगी या बपंग। तो इनमें से जो नड़ है वो तत्वाद्य यंत्र नहीं है, बाकी सारे तार के माध्यम से बजाए जाते हैं तो तत्वाद्य यंत्र है। रावण हत्ता क्या होता है? तो रावण हत्ता है वो लोक तत्वाद्य यंत्र ही है और काफी फेमस है। और नारियल की कटोरी पर खाल मढ़ कर इसे बनाया जाता है और इसकी डांड होती है बांस की बनी होती है, जिसमें खूंटियां लगाकर तार बांधे जाते हैं। जो पाबू जी के भोपे होते हैं ना, जो वाद्य यंत्र बजाते हैं, वो तो रावण हत्ता ही बजाते हैं। घोड़े की पूंछ के बालों से इसके गज बजाने के लिए बने होते हैं, मतलब जो गज होती है वो घोड़े के पूंछ की नाल से बनाई जाती है। और फिर जो कटोरी पर खाल मड़ के बजा जाता है तो उससे रिलेट करके इस प्रकार तत्वाद्य यंत्र का जो रावण हत्ता वाद्य यंत्र उसका निर्माण होता है। सारंगी, सारंगी मुख्यतः रोहिड़ा, सागवान और केर की लकड़ी से बनाया जाता है, ये भी तत्वाद्य यंत्र की श्रेणी में आता है। बपंग ये कद्दू की तुम्बी से बनाया जाता है। अपंग ये बपंग जैसा ही मिलता जुलता है और इसे कौन सी जाति उपयोग करती है? इसे गरासिया जाति उपयोग करती है। और नड़, नड़ क्या है? नड़ एक सुशीर वाद्य यंत्र है जो मुंह से टेढ़ा रखकर बजाया जाता है। और ये तत्, ये याद रखो कि नड़ कौन सा वाद्य यंत्र है? सुशीर वाद्य यंत्र है। नड़ किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? तो नड़ है वो सुशीर वाद्य यंत्र है। बाकी रावण हत्ता, सारंगी और अपंग ये क्या है? ये तत्वाद्य यंत्र है, यानी तार का उपयोग उसमें किया गया है। और जो नड़ है इसका उपयोग मुख्यतः जैसलमेर यानी पश्चिमी राजस्थान में होता है। राजस्थानी संस्कृति में जानोटन क्या है? जानोटन किसे कहते हैं? तो जो वर पक्ष होता है वो जब बारात आती है तो भोज दिया जाता है, आ, तो वर पक्ष की ओर से दिया जाने वाला भोजन वो जानोटन कहलाता है। तो जेवणवार भोज, जेवणवार भोज, जानोटन, बढ़ार, बड़ालिया, खोड़िया, ये कुछ शब्द है जो विवाह से संबंधित है, तो इनको एक बार देख लेते हैं। तो जेमणवार भोज क्या है? एक प्रकार का भोज जो वधु पक्ष के घर पे वर पक्ष को आ, पह, पह, पहले क्या होता था, चार बार दिया जाता था। नहीं, जब बारात गई हुई है वधु के पक्ष के घर पे, वहां पे जो भोजन करवाया जाता है उसे जेवणवार भोज कहते हैं। जानोटन ये वर पक्ष की ओर से दिया जाने वाला भोजन है वो जानोटन कहलाता है। बढ़ार, बढ़ार क्या होता है? कन्या पक्ष द्वारा विवाह हो गया संपन्न, उसके बाद दूसरे दिन अपने संबंधियों को जो भोजन दिया जाता है उसे कहते हैं बढ़ार। बड़ालिया, तो बड़ालिया दक्षिणी राजस्थान की जनजातियों में दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला, यानी ऐसा व्यक्ति जो विवाह संबंध में मध्यस्थता करता है।
उसको कहते हैं बड़ालिया, ठीक है। तो ये हो गया, जो ये है, जो ये क्या है, ये बड़ालिया कहलाता है। तो खोड़िया या टूंटा नाच क्या होता है? तो जो वर पक्ष होता है उसके जो बाराती होते हैं वो विवाह के लिए कन्या पक्ष के यहाँ चले जाते हैं। पीछे जो महिलाएं होती है वो जो नाटक प्रोग्राम वगैरह करती है उसे हम टूटा नाच या खोड़िया कहते हैं। तो इसे हम याद रखना है, खोड़िया, टूटा नाच, इससे संबंधित। ये सारे, सारे ही शब्द किससे संबंधित है? ये विवाह से संबंधित है। आ, कुछ आभूषण है और हमें संबंध करना है कि वो कौन से अंग में पहने जाते हैं। कड़ा, कंदोरा और पत्ती। तो देखो इसका आंसर है कड़ा है वो पैर का आभूषण है। कड़ा कहाँ पहना जाता है? कड़ा पैरों में पहना जाता है। इसके बाद कंदोरा, कंदोरा कमर में पहना जाता है और पत्ती, पत्ती कान में पहनी जाती है। तो हम देख लेते हैं कमर के आभूषण मुख्यतः मुख्यतः कौन से है। तो एक तो करदनी, एक कणकती, एक तगड़ी, एक कंदोरा। करधनी, कणकती, तगड़ी और कंदोरा ये क्या है? ये कमर के आभूषण है। झुमका, फूल, बाली, लटकन और पत्ती, ये क्या है? झुमका, फूल, लटकन, बाली और पत्ती, ये सारे कान के आभूषण है। और पैर के आभूषण तो कड़ा, टांका, टोडा, लंगर, नुपुर, पाजेब और लच्छा, ये सारे क्या है? ये पैर के आभूषण है। तो कड़ा पैर का आभूषण है, टांका भी है, टोडा भी है, लंगर भी पैर का आभूषण है, नुपुर ये पैर का आभूषण है, पाजेब है ही, लच्छा भी पैर का आभूषण है। इस प्रकार आपको रिलेट करना है कि कौन सा आभूषण शरीर के कौन से अंग पे पहना जाता है जो अलग लगे। जैसे कंदोरा, कंदोरा किस कहाँ पहना जाता है? कमर में। वहीं अगर लगे देख आ, पत्ती, तो पत्ती कहाँ पहना जाता है? कान में। वहीं टोडा, टोडा तो पैर में पहना जाता है। तो इस प्रकार एग्जाम में प्रश्न आ सकता है। जैसे पिछली बार आर एस एग्जाम में आया था, टोटी कहाँ का आभूषण है, तो टोटी कहाँ पहना जाता है? तो टोटी कान में पहना जाता है। तो इस प्रकार के प्रश्न इस प्रकार इस बार भी प्री एग्जाम में बन सकते हैं। लालनाथ जी, चोखनाथ जी, सवाईदास जी, ये कौन से संप्रदाय से संबंधित संत हैं? तो लालनाथ जी, चोखनाथ जी और सवाईदास जी है, ये जसनाथी संप्रदाय के प्रमुख संत है। जसनाथ जी की बात करें तो इनका चौदह सौ बयासी से 1506 तक ये रहे। श्री हमीर जी जाट और रूपादे, मतलब इनके पिताजी का नाम हमीर जी जाट था और इनके माताजी का नाम रूपादे था। और जन्म हुआ कहाँ पे? तो जसनाथ जी का जन्म करतरियासर में हुआ। करतरियासर कहाँ पड़ता है? बीकानेर में। और कब ये जन्म हुआ कब? तो कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी पंद्रह में इनका जन्म हुआ। गोरखनाथ जी के पंथ से दीक्षित हुए और गोरख मालिया जो बीकानेर में पड़ता है वहां पे इन्होंने कठिन कठिन तप किया और ज्ञान की प्राप्ति की। और गोरखनाथ जी ने इनका नाम जसनाथ रखा था। तो प्रश्न आया कि जसनाथ जी का नाम जसनाथ किसने रखा? तो हमारा उत्तर क्या होगा? गोरखनाथ जी ने रखा।
ठीक है। और इनके प्रारंभिक अनुयायियों में हारोजी और जियोजी, हारोजी जियोजी इनके प्रारंभिक अनुयायी। इसके अलावा लालनाथ जी, चौकनाथ जी, सवाईदास जी ये भी है। इनके उपदेश दो प्रमुख ग्रंथ है, एक तो सिंबुदड़ा और एक कोंडा, इसके अंदर संग्रहित है। तो सिंबुदड़ा और कोंडा ग्रंथों का संबंध कौन से पंथ से है? तो हमारा उत्तर होगा जसनाथी संप्रदाय से। और इस अनुया, इस संप्रदाय के जो अनुयायी होते हैं वो 36 नियमों का पालन करते हैं। जिस प्रकार से विश्नोई 29 नियमों का पालन करते हैं, वैसे जसनाथ जी के जो अनुयायी होते हैं वो 36 नियमों का पालन करते हैं। कितने नियमों का? 36 नियमों का। और इनके प्रारंभिक शिष्यों के नाम बताओ तो हारोजी और जियोजी इनके प्रारंभिक शिष्य थे। और इनको गोरख, जसनाथ नाम किसने दिया? तो इनके गुरुजी गोरखनाथ जी ने नाम दिया था। इनके पिताजी का नाम क्या था? तो हमीर जी जाट इनके पिताजी का नाम था। ठीक है। मुसलमान संत अब्दुल्ला पीर का मकबरा कहाँ पे है? फलोदी में है, भगवानपुरा में है, सोजत में है, शेरगढ़ में है। तो मुसलमान संत अब्दुल्ला पीर का मकबरा है भगवानपुर बांसवाड़ा में। कहाँ पे? बांसवाड़ा में। और ये काफी प्रसिद्ध मकबरा है पूरे राजस्थान में। जो राजस्थान में बोहरा संप्रदाय है उनके ये बहुत ज़्यादा मतलब उनके लिए बहुत ज़्यादा पूजनीय स्थल कह सकते हैं। यहाँ उर्स का त्यौहार छः दिनों तक चलता है। जो यहाँ उर्स बढ़ता है छः दिनों तक चलता है। और कहाँ पे? अब्दुल्ला पीर का मकबरा, ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है, भगवानपुर बांसवाड़ा में ये मकबरा अवस्थित है। मैं नौकरी करूंगा तो आ, अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन खदेड़ेगा, ये कथन किसका है? तो अर्जुन लाल सेठी है, इन्होंने ये कथन कहा था कि अर्जुन लाल नौकरी करेगा तो अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन खदेड़ेगा। इनका जन्म कब हुआ? तो 1880, 1880 में अर्जुन लाल जी का जन्म हुआ। कहाँ पे? जयपुर में इनका जन्म हुआ था। और कई भाषाओं के ये ज्ञाता थे, जैसे इनको संस्कृत भी आती थी, अंग्रेजी भी आती थी, फारसी भी के ये ज्ञाता थे, अरबी, पाली, कई सारी भाषाओं के ये विद्वान थे। और इसी विद्वता को देखकर जयपुर के जो महाराजा थे उन्होंने कहा कि आप हमारे यहाँ प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हो जाओ, लेकिन इन्होंने कहा नहीं, अगर अर्जुन लाल नौकरी करेगा तो अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन निकालेगा। एक अगर उन्होंने प्रधानमंत्री जैसे बहुत बड़े पद को ठुकरा दिया था, वो भी जयपुर जैसी बड़ी रियासत के। और 1905 में इन्होंने जयपुर में वर्धमान पाठशाला की स्थापना की। तो वर्धमान पाठशाला की स्थापना किसने की? तो उत्तर होगा अर्जुन लाल सेठी। कब करी? 1905 में करी। इन्होंने जैन शिक्षा प्रचार समिति की स्थापना करी और इनका निधन 1945 को अजमेर में हुआ। राजस्थान के पुरातात्विक स्रोतों के सर्वेक्षण का कार्य सबसे पहले किसने शुरू किया? यानी राजस्थान में जो पुरातात्विक कार्य है वो शुरुआत किसने करी थी? तो एसीएल कार्लाइल साहब है, इन्होंने सबसे पहले राजस्थान में पुरातात्विक सर्वेक्षण का कार्यक्रम शुरू किया था। किसने? एसीएल कार्लाइल साहब ने।
बाद में जो डी आर भंडारकर हुए, दयाराम साहनी हुए, एस डी साकलिया हुए, बीबी लाल हुए और जीवन खड़गवासला हुए, आर सी अग्रवाल हुए, ये कई विद्वान हुए। इन्होंने जो परिपाटी कार्लाइल साहब ने शुरू की थी उसको आगे बढ़ाने में इन्होंने मदद करी। बैराट सभ्यता से प्राप्त अवशेषों में नहीं है, यानी बैराट सभ्यता से कुछ अवशेष प्राप्त हुए हैं, लेकिन कौन सा इन ऑप्शन में से है जो बैराट से प्राप्त नहीं हुआ है? तो पंचमार्क सिक्के तो मिले हैं, स्वर्ण मंजूषा भी मिले हुए, बुने हुए वस्त्र भी मिले, लेकिन लोहा गलाने की भट्टी नहीं मिली हुई। तो बैराट आपको पता ही है कहाँ पे, तो जयपुर में जो विराटनगर है, विराटनगर वाला एरिया, वहाँ पे बैराट अवस्थित है। बीजे की डूंगरी, भीम की डूंगरी, महादेव जी की डूंगरी आदि स्थानों पर उत्खनन किया। दयाराम साहनी ने सबसे पहले उत्खनन किया था। और लोहे के तीर और भाले यहाँ पे मिले हैं, लेकिन भट्टी नहीं मिली है। ठीक है, अशोककालीन ब्राह्मी लिपि के अक्षर, ब्राह्मी लिपि में लिखी हुई ईंटें मिली है, यानी ईंटें मिली है जहाँ पे ब्राह्मी में कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, जो अशोक के काल की है। छत्तीस मुद्राएं हैं, जिसमें से आठ है वो पंचमार्क मुद्राएं हैं, शेष अट्ठाईस मुद्राएं हैं वो इंडो यूनानी से शासकों की है। राम सिंह शासन थे जिस समय जयपुर के, उस समय यहाँ पे एक स्वर्ण मंजूषा भी प्राप्त हुई और यह ऐसा माना जाता है कि इसमें भगवान बुद्ध है, उनकी अस्थियां थी। बीजे की डूंगरी पर अशोक के भाब्रू शिलालेख की खोज किसने करी? बीजे की डूंगरी है वहीं पे उस बैराट में ही, वहां पे भाब्रू शिलालेख की खोज करी किसने? तो कैप्टन बर्ट है, उन्होंने भाब्रू शिलालेख की खोज करी। ये प्रश्न कई बार आया हुआ है कि भाब्रू शिलालेख की खोज किसने करी, तो कैप्टन बर्ट ने करी। दूसरा प्रश्न ये बन सकता है कि बीजे की डूंग कहाँ पे करी, तो बीजे की डूंगरी पे करी। और ये इनका संबंध किससे है? तो बैराट से है, या विजयनगर जिसे हम विराटनगर कह सकते हैं, वहां से इसका संबंध है। ढूंढाड़ क्षेत्र का ऐतिहासिक कस्बा जहां पे गोलीराव तालाब, शिव डूंगरी, सील की डूंगरी, चंपेश्वर महादेव और प्राचीन सूर्य मंदिर अवस्थित है। यानी ढूंढाड़ के क्षेत्र में कस्बा है और उस कस्बे से संबंध जो हम जैसे हमने बात करी, ये सारे उस कस्बे से संबंधित स्थल है। तो कौन से कौन से हो गए? एक तो गोलीराव तालाब हो गया, इसके अलावा शिव डूंगरी भी वहीं पे है, सील की डूंगरी भी वहीं पे है, चंपेश्वर महादेव भी वहीं पे है और प्राचीन सूर्य मंदिर भी बना हुआ है। तो हम बात कर रहे हैं किस कस्बे की? चाकसू कस्बे की। किसकी? चाकसू कस्बे की हम बातचीत कर रहे हैं। तो देखो पुरातन वैभव का प्रतीक ढूंढाड़ क्षेत्र, क्योंकि ढूंढाड़ क्षेत्र में जैसे बैराट वाला हो गया, चाकसू हो गया, तो पुरातन वैभव तो डेफिनेटली है। जयपुर कोटा मार्ग पे ये चाकसू कस्बा अवस्थित है। इसका पहला पुराना नाम क्या था? चंपावती, और ये अपभ्रंश होकर क्या बन गया? चाकसू बन गया।
कहीं कहीं इसका नाम चाटसू भी आता है और वर्तमान स्वरूप क्या हो गया? चाकसू हो गया। यहाँ पे गोलीराव तालाब है, जिसे हम गुहिल राव तालाब भी कह सकते हैं, जहाँ पे शिलालेख की प्राप्ति हुई है और जिसे डॉक्टर भंडारकर ने एपिग्राफिका इंडिका में प्रकाशित किया था। तो एपिग्राफिका इंडिका में डॉक्टर भंडारकर ने किस शिलालेख को प्रकाशित किया था? तो उत्तर होगा गोलीराव तालाब का जो, या फिर गुहिल राव तालाब की सीढ़ियों का जो शिलालेख उसे प्रकाशित किया था। और कई जैसे हम हमने बात करी सूर्य मंदिर है, शिव मंदिर है प्राचीन, साथ ही सील डूंगरी, जहाँ पे सील डूंगरी है वहाँ पे शीतला माता का मंदिर भी बना हुआ है। और यहाँ शीतला माता का मेला लगता है कब? चैत्र कृष्ण पक्ष की अष्टमी को यहाँ शीतला माता का मेला बढ़ता है। अब कुछ संस्थान है और उनका मुख्यालय पूछा है कि कहाँ हमें सुमिलित करना है। तो राजस्थान संगीत अकादमी का मुख्यालय कहाँ पे है? तो राजस्थान संगीत अकादमी का मुख्यालय है जयपुर में। कहाँ पे है? राजस्थान संगीत अकादमी का मुख्यालय जयपुर में है। तो राजस्थान संगीत नाटक अकादमी, संगीत अकादमी का मुख्यालय जयपुर में है। लेकिन अगर संगीत नाटक अकादमी का नाम आ जाता है, संगीत मात्र संगीत है तब तो जयपुर में है, लेकिन संगीत नाटक का नाम आते ही ये कहाँ पे हो जाएगा? इसका मुख्यालय जोधपुर में हो जाएगा। तो ए के साथ डी, बी के साथ सी, तो ए के साथ डी, बी के साथ सी, दो के साथ सी, तो ये हो गया ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा। उसके बाद राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ पे है? तो ये बीकानेर में है। तो तीन के साथ क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। और राजस्थान साहित्य अकादमी कहाँ पे है? उदयपुर में। तो चार के साथ क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। तो एक बार देख लेते हैं राजस्थान संगीत संस्थान कहाँ पे है? तो राजस्थान संगीत संस्थान है, संगीत अकादमी है, वो है जयपुर में। स्थापना 1950 में हो गई थी। लेकिन अगर संगीत नाटक अकादमी चाहिए तो कहाँ मिलेगी? जोधपुर में। और कब स्थापना की गई? तो ये 6 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को शायद की गई इसकी स्थापना, एग्जैक्टली देखना पड़ेगा। राजस्थान राज्य अभिलेखागार ये बीकानेर में, पहले देखो अभिलेखागार ये जयपुर में था, लेकिन 1960 में से कहाँ स्थानांतरित कर दिया गया? बीकानेर में स्थानांतरित कर दिया गया। और राजस्थान साहित्य अकादमी ये कहाँ पे है? तो राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई। राजस्थान साहित्य अकादमी उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापना की गई और है कहाँ पे? उदयपुर में। फिर से देखते हैं संगीत अकादमी जयपुर, संगीत नाटक जोधपुर, राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर और राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर में अवस्थित है। राजस्थान साहित्य अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई, राजस्थान संगीत अकादमी की स्थापना 1950 में की गई और राजस्थान राज्य अभिलेखागार स्थापना 55 में की गई, लेकिन स्थानांतरित 1960 में किया गया। ठीक है। राजस्थानी कहावतें पुस्तक के लेखक कौन है? यानी किताब है राजस्थानी कहावतें, ये इसका लेखक कौन है? तो इसके लेखक है श्री कन्हैयालाल सहल साहब। कन्हैयालाल सहल, और इनका संबंध कहाँ से? तो शेखावाटी के लाल है, शेखावाटी। शेखावाटी में भी कहाँ से? तो नवलगढ़ जो कस्बा है, झुंझुनू ज़िले का नवलगढ़ कस्बा, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। और राजस्थानी कहावतों का वैज्ञानिक अध्ययन पर इन्होंने डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की गई थी। यानी जो इन्होंने ये कार्य किया था ना राजस्थानी कहावत है, इसके लिए इनको पीएचडी की उपाधि भी प्रदान करी गई थी। नाम क्या इनका? कन्हैयालाल सहल साहब। चलिए आज के वीडियो को यहीं तक रखते हैं। आशा करते हैं कि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है, तो लगातार जुड़े रहे और अपने प्यार को बनाए रखें। धन्यवाद।